ओम गशी महागड़े शाय नहा राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों सावन मास की अमावस्य तिथी इस बार 7 अगस्त को शाम 7 बच कर 13 मिलट पर शुरू होगी और 8 अगस्त की शाम 7 बच कर 19 मिलट पर समाप्त होगी उद्या तिथी की मानिता की अनुसा यानि कि जिस समय सूरे उद्य हो उस समय जो तिथी होती है वह तिथी पोरे दिन मानने होती है इस हसाब से सावन अमावस्य इस बार 8 अगस्त को है सावन अमावस्या के दिन पित्रों की आत्मा की शांती के लिए दान, पूजापाट, शात्रकर्म आधी करना चाहें मानिता के अनुसार इस दिन पेड़ पौधों की विशी शूप से पूजा की जाती है इसलिए इसे हर्याली अमावस्या कहा जाता है इस दिन पीपल और तुलसी के पौधे की भी पूचा करते हैं पुराणों के अनुसार पीपल के पेड में त्रिदेव, भ्रह्मा विश्णू और महेश का निवास होता है लेकिन दोस्तों इस पार यह अमावस्या रविवार के दिन है और रविवार के दिन तुलसी जी और पीपल का पूचन नहीं किया जाता इसलिए इस अमावस्या पर तुलसी और पीपल का पूचन ना करे लेकिन इस दिन पौधा लगाना पेड लगाना बहुत ही शुब होता है मानिता के अनुसार इस दिन पेड़ लगाने से शुफल की प्राप्ती तो होती ही है साथ ही जीवन के सभी कष्ट भी दूर हो जाते हैं सावन अमावस्या के दिन पती पत्नी को एक साथ मिलकर भगवाई शुप मापारवती का पोजन करना चाहें ऐसा करने से बेवाहिक जीवन सुप में बनता है और भगवाई शुप मापारवती का आशिरवाद प्राप्त होता है यह अमावस्या पोजन के साथ ही उपाई करने के लिए भी बहुत शुप मानी जाती है मानिता के अनुसार इस अमावस्या पर किये गए उपाई बहुत ही जल्दी शुफल प्रदान करते हैं और सिध हो जाते हैं दोस्तों हर किसी व्यक्ति के जीवान में सुख और दुख आते हैं कुछ समस्या ऐसी होती है जो खत्म होने का नाम नहीं लेती आप लाल मेच के यह आसान से उपाई कर अपनी सभी समस्याओं का समाधा निकाल सकते हैं इन उपाईओं को कहने से घर में सुक्सम्रध्धी आती है धन की हानी नहीं होती धन में परकत होती है दुश्मनों का नाश हो जाता है लाल मिच के यह आसान से उपाई करने से बिगड़ी कारे भी बनने लगते हैं कारेों में आ रही रुकावट दूर होती है बीमारी और दुख तरिता का नाश होता है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंज के साथ शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम कड़ी मेहनत तो करते हैं लेकिन फिर भी धन की आवक नहीं होती या फिर काम अच्छा चल रहा होता है घर में रुपए पैसा सब होता है लेकिन अचानक ही रुपए पैसे में कमी आने लगती है धन की हानी होने लगती है और काम भी अच्छा नहीं चलता तो दोस्तों इन समस्याओं को दूर कहने के लिए आप ये आसान सा उपाय अवश्य करें इस उपाय को कहने के लिए आप साथ सूखी हुई साबुत लाल मिच लें ध्यान रखें आपको साबुत लाल मिच लेनी हैं जिसमें डंडे भी लगी हो लाल मिश लेने के बाद अब आप एक लाल रंग का कपड़ा लें एक लाल रंग का रुमाल लेने और इसमें आप इन साथों लाल मिश को रखते और रुमाल से इसे बांदे यानि कि एक पोटली बनाने अब रुमाल में बंदी हुई यह लानमेच आप अपने धन रखने के इस्थान पर रखना है जहां से आप धन रोज रखते हो निकालते हो जहां आप जैलरी वगरा रखते हैं कीमती समान वहां ना रखें रोजाना के जो आप जहां पर रुपए रखते हैं आप वहां पर इस पोटली को रखें आप अपने ब्यापार इस थल पर अपने गल्ले में अपने केश बॉक्स में इसको रख सकते हैं दोस्तों लाल میच की यह पोटली धन रखने के इस्स्थान पर रखने से धन पर किसी की बुरी नज़र नहीं लगती। पहले से लगी हुई किसी की जो बुरी नजर होगी, नकारात्मक उर्जा होगी, तो वह भी इस लाल मेच में चली जाएगी, और धन पर से नजर दोश हर जाएगा, धन की आवक पर किसी की रुकावट नहीं लगीगी, और धन की आवक अच्छी होगी, धन की हानी नहीं होगी और धन में बरक्कत होगी दोस्तों धान रखें अगली अमावस्यां पर आपको यह जो साथ लालमेच हैं इनको शुद्ध बहते हुई जल में विसर्जित कर देना है या फिर आप इन्हें पीपल के पेड़ के नीचे रखाएं और इसे रुमाल में पापस से साथ नई लालमेच बांद कर अपने धन रखने के इस्थान पर रख लें इस उपाए को कैनेजी जल्द ही लाब होता है दोस्तों अगर आपके बंते हुई कारे बिगड़ जाते हैं आप कोई भी काम करते हैं उसमें सफलता नहीं मिलती लगपा रही किसी परिक्षा को देते हैं लिकिन उसमें सफल नहीं हो पा रहे हैं तो आप इस उपाए को अफश्य करें उपाए कहने के लिए आप सूखी लालमेच लें और उसे तोड़ लें और उसके बीच निकाल लें अब आप इन बीचों में से 21 बीच गिनकर अलग रख लें और एक जग में या फिर एक लोटे में साफ पानी लें और उस पानी में आप यह 21 बीच डाल दें पानी में बीज डालने के बाद आप इस पानी को अपने सिर्पर से साथ बार खुमाएं यानि की साथ बार बारें आप खुद भी बार सकते हैं या परिवार का कोई भी सदसे आपके सिर्पर से यह साथ बार पानी उतार दे ध्यान रखें आपको यह clockwise ही उतारना है साथ बार बारनी के बाद अब आप इस बारनी को अपने घर से बाहर फैक दें आप अपने घर से बाहर साइड में या फिर सड़क पर इसको फैक सकते हैं अगर आप building में रहते हैं तो आप building से बाहर जा कर भी इसको फैक सकते हैं इस उपाई को करने से कारियों में आ रही रुकावत दूर होती है बिगड़े कारिय भी पनने लगते हैं और कारियों में सफलता मिलती है दोस्तों यहें उपाई आपको अमावस्या की संध्याकाल या रात्री के समय करना है संध्याकाल से रात में आप किसी भी समय इस उपाई को कर सकते हैं उपाई करती समय आपको ध्यान रखना है कि कोई आपको टोके नहीं दोस्तों कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपका बुरा चाहता है कोई है जो आपको नुकसान पहुचाता रहता है कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको या आपके परिवार को खुश नहीं देख सकता तो शत्रु को शांत करने के लिए बैर भाव को दूर करने के लिए शत्रो नाश के लिए आप यह आजान सा उपाय अवश्य करें दुश्मनों की सफाई के लिए आप पांच सूखी लालमेच ले और इन लालमेच को लेकर आप अपने घर से बहार जाए घर से बहार जाकर जमीन में आप गड़्धक हो दें गड़्धक खुदने के बाद आप इन लालमेच को अपने सिर पर पांच बार बारे यानि की पांच बार उतारे लालमेच उतारते समय आपको अपने दुश्मन का नाम लेना है अगर आप अपने दुश्मन का नाम नहीं चानते आपको यह नहीं पता कि कौन आपको नुकसान पहुँचा रहा है कौन आपके पीठ के पीछे बुरा करता है तो दोस्तों ऐसे में आपको अग्याद शत्रू या अग्याद दुश्मन कहते हुए अपने सिर्पल से लालमिच उतानी है अग्याद दुश्मन यानि की कोई दुश्मन जिसका नाम आपको पता नहीं अग्याद दुश्मन कहते हुए या अग्याद शत्रू का नाम पता है तो उसका नाम लेते हुए आपको यह लालमिच उतानी है लालमिच अपने सिर्पल से बारने के बाद आपको यह लालमिच इस गठे में दबा देनी है और मिट्टी से द्रग देनी है गठे में लालमि पुछे मुड़कर ना देखें रास्ते में किसी से भी बात ना करें दोस्तों इस सुपाई को कहने से यकीन मानिये पड़ी से बड़ा दुश्मन भी शांथ हो जाता है और नुकसान नहीं महुचा पाता या तो उस व्यक्ति के मन से बैरभाब दूर हो जाता है या फिर वह श अगर आपके घर में किसी बच्चे को या अन्य सदस्य को नजर लग गई है या कोई व्यक्ति है जो लगातार अकसर बीमार रहता है बहुत इलाज कराने पर भी फायदा नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है वह व्यक्ति बुरी नजर से पीड़ित है या फिर उस पर किसी जो बुरी से बुरी नजर को भी चुटकी भर में दूर कर देती है बुरी नजर को दूर करने के लिए नकारात्मक शक्ति के प्रभाप को दूर करने के लिए आप सास सूखी लादवेच लें उसके साथ ही एक चुटकी नमक और एक चुटकी पीली सरसोलें इन सभी चीश क लेकर आप उस पीड़ित व्यक्ति के उपर से साथ बार बारें ध्यान रखें आपको सिर पर से नहीं बारना आपको उस पीड़ित व्यक्ति के पूरे सरीर पर से इन चीजों को बारना है इसके लिए आप व्यक्ति को या तो खड़ा करें या फिल लिटा लें और फिर उस व् जाने बर्तन में इनहीं रखते हैं और इसके ऊपर कपूर वगयरा कुछ डाल कर जला आते या आप गज़ के ऊपर रख कर भी इसको जला सकते हैं दोस्तों ध्यान रखें पीली सरसों नमक और लालमिश आपको तीनों चीछ एक साथ ही पेड़िद व्यक्ति के उपर से उताने हैं दोस्तों इस उपाई को कहने से आप यकीन मानियें इसका तुरंथ ही लाव देखने को मिलता है दस पंदर मिनट में ही पुरी से बुरी नजर भी दूर हो जाएगी और नकारात्मक शक्ति का प्रवाब भी कम होगा पीलिद व्यक्ति को दस पंदर मिनट में ही पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंग शरी हलका महसूस होगा जिर हलका महसूस होगा और पॉजिटिव एनर्जी महसूस होगी दोस्तों जब आप यह मिर्च जलाएंगे और व्यक्ति पर अगर किसी की बुरी नजर या नकारात्मक शक्ति का प्रवाब होगा तो जो मिर्च जलाएंगे तो मिर्च जलाने पर के प्रवाब नहीं होगा तो सटर मिय्चि में से इस्मेल नहीं आई है यान Jordan की विएक्ति पर बुरी नज़े तो इसलिए आप यह उपाय लगाता तीन दिनों तक अवर्श्य करें ये जब तक करें जब तक मेक्सिसे समय ना आए एक दिन में आप को यह उपाई एक बार ही करना है दोस्तों लाल मेचकी यह जो सारे उपाई आपको संध्या काल से रातरी की समय करने हैं आप रात में किसी भी समय इन उपाईयों को कर सकते हैं ध्यान रखें इन उपाईयों को करते समय कोई भी आपको टोके नहीं इस बात का विश्य ध्यान वेना उपाय सफल नहीं होंगे उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक कर अपने फ्रेंज के साथ शेयर जरूर करें जिसे वह भी इससे लाग राप्त कर सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल के सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं थैंक्स फॉर वाचिंग राधे राधे